ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय।
सभी दर्शकों को मेरा प्रणाम। श्रावण मास, उत्तम मास, Puroshottam मास, जो भी कहें, इन सब से हमें लाभ उठाना पड़ता है। और जब कहते हैं Puroshottam, Puroshottam हमारे भगवान श्री राम जी से जुड़ा हुआ है, क्योंकि उन्हीं को हम कहते हैं मर्यादा Puroshottam राम। और राम जी को सराहना देते रहेंगे, भगवान को सराहना देते रहेंगे, शिव जी को सराहना देते रहेंगे, ये तो ठीक बात है। हमारे गुरुजन, हमारे जितने विद्वान गण हैं, सब कोई आकर कुछ न कुछ भगवान के बारे में हम लोग बोलते रहते हैं। लेकिन मेरा एक छोटा सा संदेश है जो हम मामूली इंसान के लिए, हम मामूली इंसानों के लिए ये बहुत ज़रूरी बनता है कि आवश्यकता है कि Puroshottam के बारे में जब बोले, राम तो कोई बन नहीं पाएगा, राम बनना इतना आसान तो नहीं है, पर राम जैसा व्यवहार, राम जी जैसा कर्म, अगर इन सब पर हम ध्यान देवें तो हम पुरुष होते हुए ही हम उत्तम बनने की कोशिश तो कर सकते हैं। क्योंकि Puroshottam की बात जब आती है, Puroshottam मास में Puroshottam मर्यादा Puroshottam राम की बात जब करते हैं तो राम जी से हम क्या सीख सकते हैं? राम जी से हम ये सीखते हैं ना कि उनमें मर्यादा थी, और उस मर्यादा से अगर हम भी अपने जीवन को आगे ले चलें तो इस मर्यादा को हम Puroshottam भाव से अपने पुरुष होने का नाता, अपने मानव होने का नाता जो है, ये मानव जाति के लिए उत्थान होगा। और इसलिए Puroshottam की बात जब होती है तो हमें एक बात ध्यान में रख लेना चाहिए कि हम मानव बनकर जब आए हैं, भगवान ने हमको इंसान बनाया है, इंसान से तो हम भगवान नहीं बन पाएंगे, पर जब इंसान से भगवान नहीं बन पा रहे हैं तो शैतान भी क्यों बने? इंसान से इंसान ही बन के रहे। और इंसान बनना, इन सब बातों को लेकर इंसान बनने के लिए हमें क्या करना चाहिए? अच्छाई होना चाहिए, दूसरों की बुराई नहीं करना चाहिए, हम में भला करने की सद्भावना होनी चाहिए। और ये सब जो सहारा हम कर सकते हैं इस दुनिया में आकर, अगर हम जीवन में आकर कुछ अच्छा नाम कमा न सके तो नाम इंसान बनकर इस नाम को रखने से क्या मतलब है? जैसे हमारा जो नाम, जितने नाम हमारे साथ हैं, ये नाम तो भगवान देवताओं का नाम है, और देवता का नाम लेकर अगर हम दानव राक्षस जैसा काम करेंगे तो Puroshottam कब बन पाएंगे?
तो Puroshottam का मतलब अभी ये मास जो चल रही है, ये हमें दो दो मास मिला है। इन दो मासों में हमें कथा सुनकर, पूजा पाठ करके और सारी कथाओं को सुनकर अगर हम अपने जीवन में इनको उतारें, तो जीवन में उतारने की भावना ये होती है कि हम कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि केवल कथा सुनना, इस कान से उस कान तक निकाल लेना, ये कोई काबिलियत बात नहीं है, राइट? ये कोई विशेष बात नहीं होती है। केवल कथा सुन लेते हैं, लेकिन सुनकर अगर अपने जीवन में हम उतारें और इनका जो उदाहरण लेकर हम अपने जीवन, अपने परिवार, अपने समाज में हम इनको सब आगे लेकर चलें, तो तब जाकर धर्म का रक्षा हो सकता है। धर्म का रक्षा तब होगा जब हम एक भाव से, एक सद्भावना भाव से हम इनको अपने जीवन में उतारें। तो सुनना बहुत अच्छी बात है, पर सुनकर इनको अमन करना ये बहुत बड़ी बात होगी। तो हमारी ये संदेश है कि हम ये सब अच्छी अच्छी बातें सुनकर अपने जीवन में उतारें और ये कोशिश करते रहें कि हम उत्तम तो नहीं बन पाएंगे, लेकिन पुरुष में उत्तम भाव जो है ये ला सकते हैं। जय श्री कृष्ण।
ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय, नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय।